28 साल बाद फिर से बनी मर्द की जोडि इस शुक्रवार को रिलीज होने जा रही सस्पेंज थ्रिलर फिल्म बद्दा में अमरिता सिंग भी एक पहम रोल्ड में नज़राएंगी जानकारी मिली है कि फिल्म में अमरिता सिंग को अमिता बच्चन की जोड़ीदार के रोल में देखा जाएगा हाला कि कहा जा रहा है कि अमरिता सिंग इस फिल्म में महमान कलाकार के रूप में नज़र आएंगी इस जोडी ने 28 साल पहले मनमोहंदे साई की फिल्म मर्द में एक साथ काम किया था अमरिता सिंग में इस से पहले अरजुन कपूर और अलिया भट की जोडी वाली फिल्म दो स्टेटस में अरजुन की मा का रोल किया था अमरिता सिंग को लेकर कुछ दिनों पहले चर्चा थी की जल्दी ही वे अपनी बेटी सारा अली के साथ एक फिल्म में काम करेंगी लेकिन बाद में अमरिता सिंग की ओर से इसे इंकार कर दिया गया अगले शुक्रवार को रिलीज होने जा रही फिल्म बदला का निर्मान शाहरोखान की कमपनी रेड चली ने किया है और फिल्म की मुखें भूमिकाओं में अमिताब बच्चन और तापसी पनू है ये फिल्म एक हत्या की साजिश पर आधारित है जिसमें अमिताब बच्चन इस हत्या की साजिश का परदा फाश करेंगे इस फिल्म के प्रमोशन में खुद शाहरोखान भी सक्रिये हैं हाल ही में अमिताब बच्चन के साथ शाहरोग खान का एक वीडियो सामने आया जिसमें दोनों इस फिल्म को लेकर चर्चा कर रहे हैं अभी तक इस बात को लेकर सस्पेंस बना हुआ है कि क्या शाहरोग खान भी इस फिल्म में मेहमान भूमिका में हैं इस सवाल पर सब खामोश हैं